बच्चों Question Number 15 स्टार्ट करने से पहले हम लोग क्या करते हैं, एक बार Question Number 14 का ना ग्राफ देख लेते हैं कि इसका ग्राफ कैसे ड्रॉ होगा। तो देख लो, 5 मिनट का टाइम दो मुझे। इसमें मैं ना ग्राफ ड्रॉ करता हूँ, graph of f x. F x function का एक बार ग्राफ देखते हैं, ठीक है। तो हमारे पास सबसे पहले एफ एक्स क्या गिवन है, एफ एक्स गिवन है 3 इफ एक्स हमारा क्या हो 0 से 1 के बीच में, फिर 4 if x is greater than 1 less than 3, 5 हमारा जो एक्स हो वो greater than equals to 3 less than equals to 10, ठीक है। ये ऑलरेडी हमने डिस्कस कर रखा है, इस फंक्शन का डोमेन क्या होता है, set of all real number, ये हमने डिस्कस कर रखा है। अब यहाँ पे क्या है कि इस फंक्शन का ग्राफ ड्रॉ करना है, तो ग्राफ के लिए तुम ऐसे देखो, जब हमारा एक्स 0 से 1 के बीच में इंक्लूडिंग 0 इंक्लूडिंग 1, तो y क्या हमारा कांस्टेंट है, 3 के इक्वल है। और जब हमारा x 1 से 3 के बीच में है तो फिर अगेन y कांस्टेंट है, 4 के इक्वल है। और जब हमारा x 3 और 10 के बीच में इंक्लूडिंग 3 इंक्लूडिंग 10, तो फिर अगेन हमारा y क्या है, कांस्टेंट है, वो किसके इक्वल है, फाइव, 5 के इक्वल है। तो इसको तुम ऐसे देख लो curve, suppose that this is x axis 0 1 3, ये हो गया 0, ये हो गया 1, ये हो गया 3, और मान लेते हैं यहाँ पे 10। ये प्रॉपर स्केल में नहीं है, 0 से 1 के बीच का अगर इतना गैप है तो 3 से 10 के बीच का काफ़ी होना चाहिए, बट अभी मान लेते हैं फॉर टाइम बीइंग ये 10 है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है 3 4 5, ये मान लेते हैं 3 है, this is 4 and this is 5, y axis. अब तुम ध्यान दो, 0 से 1 के बीच में इंक्लूडिंग 0 इंक्लूडिंग 1, अगर x का वैल्यू 0 भी है 1 भी है इसके बीच में, तो y का वैल्यू क्या है, 3 है, तो इसका मतलब ऐसे होगा, 1 पे भी 3 है तो यहां से यहां तक ये पॉइंट, इसका मतलब ये क्या हो गया, ये y is equals to 3, ठीक है। अब जब हमारा x 1 से 3 के बीच में, ठीक है, <coughs> सॉरी 1 से 3 के बीच में इंक्लूड x ये 1 और 3 के बीच में, तो फिर y का वैल्यू क्या है, 4 है, तो एग्जैक्टली 1 के ऊपर क्या होगा, ऐसे ये सर्कल आ जाएगा, और 3 के ऊपर क्या होगा एग्जैक्टली यहाँ पे एग्जैक्टली 3 के ऊपर यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक सर्कल आ जाएगा, बिकॉज 3 पर नहीं है ना y का वैल्यू 4, 1 पे भी नहीं है y का वैल्यू 4, 1 पे तो y का वैल्यू 3 है, तो ये क्या हो गया y is equals to 4, ठीक है। अब जब फिर हमारा x 3 और 10 के बीच में इंक्लूडिंग 3 इंक्लूडिंग 10, तो y का वैल्यू क्या है 5, तो एग्जैक्टली यहाँ पे और इसके ऊपर जाओगे सीधे तो ये हो गया y is equals to five, देख लो यहाँ से जा रहा है ना, ये क्या हो गया y is equals to five. ठीक है बच्चों, कोई प्रॉब्लम नहीं यहाँ तक। तो ये हो गया हमारा कर्व, किसका, फंक्शन का कर्व हो गया। अब जब मैंने क्या बोला कि जब तुम्हें किसी फंक्शन का तुम कर्व ड्रॉ कर लेते हो ना, फिर फंक्शन का कुछ भी पूछ ले तुमसे, Continuity, differentiability, x y z कुछ भी पूछ ले, तुम कर्व देख के बता सकते हो, सिर्फ कर्व देख के। यहाँ पे साफ साफ दिख रहा है कि function is discontinuous at x is equal to one and x is equal to three. One और थ्री पर फंक्शन डिसकंटिन्यूअस है। डोमेन भी दिख रहा है फंक्शन का, फंक्शन का डोमेन क्या है, zero to ten, including zero including ten. Function का रेंज भी हमें दिख गया, रेंज क्या है फंक्शन का, y के कितने वैल्यूज आ रहे हैं, तीन ही वैल्यूज तो आ रहे हैं, थ्री फोर फाइव, तो रेंज भी दिख गया थ्री फोर फाइव, डोमेन भी दिख गया, सब कुछ हो गया। तो ये हो गया बच्चों फंक्शन का कर्व। अब आते हैं बच्चों Question Number 15 में, ठीक है। ठीक है बच्चों, अब Question Number 15 में क्या है, discuss the continuity of the function f where f is defined by. हमारे पास एक फंक्शन दे रखा है, ठीक है, इसकी Continuity हमें डिस्कस करनी है, ठीक है। ये देख लो, ये फंक्शन है। सबसे पहले क्या दे रखा है कि y means f x किसके इक्वल है, टू एक्स के इक्वल है। कब, जब x का वैल्यू लेस देन जीरो है, ठीक है। फिर y जो है जीरो के इक्वल है कब, व्हेन x क्या होगा, lies between zero and one, including zero including one. फिर क्या बोल रहा है कि जब x का वैल्यू ग्रेटर देन वन है तो फिर y का वैल्यू क्या हमारा फोर। तो डोमेन क्या होगा इस फंक्शन का, अगर हमने लिखा एफ एक्स को लिखा टू एक्स के इक्वल है कब, इफ एक्स हमारा लेस देन जीरो है, जीरो के इक्वल है कब y, इफ हमारे पास जो x है वो जीरो से वन के बीच में है, इंक्लूडिंग जीरो इंक्लूडिंग वन, फोर के इफ एक्स क्या हमारा ग्रेटर देन वन है, ठीक है। तो फंक्शन का डोमेन अगर मैं बोलूं कि डोमेन क्या होगा भाई, तो डोमेन अभी हम लोग ऐसे देखो, x हमारा लेस देन जीरो, सारे रियल नंबर जीरो से पहले के सारे रियल नंबर कवर हो गए, यहां से जीरो भी कवर हो गया, जीरो से वन के बीच का भी सारा नंबर रियल नंबर कवर हो गया, वन भी कवर हो गया, ग्रेटर देन वन भी कवर हो गया, तो कुछ बचा रियल नंबर में, कुछ भी नहीं बचा, तो डोमेन क्या हो गया, set of all real number, ठीक है। उसके बाद क्या है कि इसको तुम ऐसे देखो, यहां हमने एक नंबर लाइन बनाया, इसको मैं हर क्वेश्चन में समझाता हूं बच्चों को, इसी छोटे छोटे पॉइंट्स पे कंफ्यूजन होता है। तुम देखो यहां पे क्या है, लेस देन जीरो के लिए क्या डिफाइंड है फंक्शन, y किसके इक्वल है, टू एक्स के इक्वल है। जीरो और जीरो और वन, इंक्लूडिंग जीरो इंक्लूडिंग वन, इसके बीच में y क्या हमारा जीरो है, और वन से ग्रेटर, वन को छोड़ के वन से ग्रेटर के लिए y क्या हमारा फोर के इक्वल है। सबसे पहले कितने केसेस बनाने होंगे यहाँ पे, हमें कितने केसेस बनाने होंगे यहाँ पे, हमें एक दो तीन चार फाइव केसेस बनाने होंगे। कैसे, तुम इसको ऐसे देखो, फाइव केसेस हमें कैसे बनाने होंगे, तुम इसको ऐसे देखो। यहाँ पे क्या है, कि यहाँ पे तुम देखो, एक बार हम एक फर्स्ट केस में क्या लेंगे, when c is less than zero, एक बार हमें इस इंटरवल पे चेक करना होगा Continuity c की, फिर हमें c is equals to zero पे चेक करना होगा, क्यों, because c is equals to zero पे क्या हो गया, फंक्शन ब्रेक हो गया। फिर जीरो से वन के बीच में हमें Continuity चेक करनी होगी, फिर सी वन पे Continuity चेक करनी होगी, क्यों, because again one पे फंक्शन क्या हो गया, ब्रेक हो गया। फिर हमें ग्रेटर देन वन पे Continuity चेक करनी होगी। कितने पॉइंट्स पे Continuity चेक करनी होगी, चार पॉइंट्स पे, इसको समझना है। उसके बाद क्या है जो इंपॉर्टेंट है कि जब हम लोग लेंगे ना कि c लेस देन जीरो, तो c लेस देन जीरो के तुम कोई भी नंबर जीरो से छोटा उठा लो, जीरो के कितने भी क्लोज उठा लो, मान लो यहाँ पे हमने c उठा लिया, एक्चुअल में ये पॉइंट जीरो के बहुत क्लोज है, ठीक है, तो यहाँ पे दिखाने के लिए मैंने थोड़ा दूर बना के ये c उठा लिया। तो c के लेफ्ट और राइट, लेफ्ट हैंड लिमिट लेंगे तो क्या होगा, कौन सा नंबर यूज होगा, जो इस पॉइंट c से लेफ्ट में है, तो c के लेफ्ट में भी क्या है, जो नंबर होगा वो जीरो से छोटा होगा, ये टू एक्स डिफाइंड होगा। C के राइट में भी जो नंबर होगा वो भी जीरो से छोटा होगा, तो अगेन ये फंक्शन टू एक्स डिफाइंड होगा। इससे हमें क्या मतलब पता चला कि अगर हमें c पर लिमिट निकालना है तो उसमें हमें लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट की जरूरत नहीं है, सिर्फ डायरेक्ट हम लिमिट निकाल सकते हैं। कब, जब हमने c को बोल दिया लेस देन जीरो, ठीक है। अब जब c का वैल्यू जीरो लेंगे ना तो जीरो पे हमें लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट की जरूरत है, बिकॉज लेफ्ट हैंड लिमिट के लिए क्या होगा, कौन सा नंबर यूज होगा, जो जीरो से छोटा है, तो जीरो से छोटे के लिए तो टू एक्स हो गया और जीरो से बड़े के लिए क्या हो गया, y is equals to zero. तो फंक्शन चेंज हो गया ना, तो इसका मतलब कि जीरो पर हम जब लिमिट निकालेंगे ना तो हमें लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट दोनों की जरूरत पड़ेगी। फिर जब हम मानेंगे c lies between zero and one, यहाँ पे हमने c मान लिया, तो अगर c जीरो वन के बीच में है तो c के लेफ्ट में जो नंबर होगा वो भी जीरो वन के बीच में होगा, c के राइट में जो नंबर होगा वो भी जीरो वन के बीच में होगा। इसका मतलब कि c पर हमें लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट निकालने की जरूरत नहीं है, बिकॉज c के लेफ्ट और राइट में जो भी नंबर होगा वो जीरो से वन के बीच में होगा। लेफ्ट हैंड लिमिट निकालेंगे तो क्या होगा, कौन सा नंबर यूज होगा, जो c के लेफ्ट में है, तो लेफ्ट में भी है तो वो भी जीरो से वन के बीच में, उसके लिए एक ही फंक्शन है y is equals to zero. जो फंक्शन जीरो के c के राइट में है वो भी नंबर क्या है, जीरो से वन के बीच में, उसके लिए अगेन ये y is equal to zero function use होगा। तो इसका मतलब कि जब हम c लेंगे ना जीरो से वन के बीच में तो डायरेक्ट लिमिट निकालेंगे, कोई लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब आ जाओ c is equals to one पे या x is equals to one पे, क्या होगा, इसके लेफ्ट में तो y is equals to zero है, इसके राइट में तो y is equals to four है। तो इसका क्या मतलब है कि वन पे हमें लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट की जरूरत पड़ेगी। अगर हमने ले लिया c का वैल्यू ग्रेटर देन वन तो फिर हमें लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट की जरूरत नहीं पड़ेगी, बिकॉज उसकी यहाँ पे अगर c है तो इसके लेफ्ट में भी y is equals to four है, राइट में भी यही सेम फंक्शन डिफाइंड है। तो कहने का क्या मतलब है कि यहाँ डायरेक्ट इस इंटरवल में डायरेक्ट लिमिट निकलेगा, इस इंटरवल में डायरेक्ट लिमिट निकलेगा, इस इंटरवल में डायरेक्ट लिमिट निकलेगा। ये जो दो पॉइंट्स है ना जीरो वन, यहाँ पे हमें लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट की जरूरत पड़ेगी।
समझ में आ रही बात? और ये जो इस टाइप के क्वेश्चन इतने इजी हैं कि ये विद इन दो सेकंड में क्वेश्चन सॉल्व होगा। दो सेकंड में, देखो दो सेकंड में कर रहा हूँ सॉल्व, ठीक है, दो मतलब तीन चार सेकंड में सॉल्व होगा। यहाँ भी हमारा क्या फंक्शन, यहाँ कंटिन्यूअस है, यहाँ कंटिन्यूअस है, यहाँ कंटिन्यूअस, ऑब्वियस सी बात है, बिकॉज इससे पहले क्या है, लेस देन जीरो हमारा क्या पॉलिनोमियल फंक्शन, जीरो से वन के बीच में polynomial function, greater than one polynomial function, तो लेस देन जीरो, जीरो से वन, ग्रेटर देन वन, सब पे पॉलिनोमियल फंक्शन, तो कंटिन्यूअस हो गया। पहली बात, जीरो पे लेफ्ट हैंड लिमिट क्या होगा, यहाँ जीरो डाल दो, जीरो, जीरो पे राइट हैंड लिमिट क्या हो गया, जीरो, तो जीरो पे कंटिन्यूअस हो गया। और जीरो पे फंक्शन का वैल्यू क्या है, जीरो, तो कंटिन्यूअस हो गया। वन पे लेफ्ट हैंड लिमिट क्या होगा, जीरो, वन पर राइट हैंड लिमिट अब गड़बड़ हो गया फोर, तो इसका मतलब वन पर लिमिट एग्जिस्ट नहीं किया तो वन पे डिसकंटिन्यूअस हो गया। तो एक ही पॉइंट तो मिला पूरे रियल नंबर में, हमें सिर्फ एक ही पॉइंट मिला। कौन सा पॉइंट मिला, वन मिला, जिस पर फंक्शन क्या है, डिसकंटिन्यूअस है। ठीक है, ऐसे ये तो क्वेश्चन ऑब्वियस ही बात है, बट अगर ये क्वेश्चन आ जाए ना बोर्ड में, देखो ये क्वेश्चन JEE मेंस में तो आएगा नहीं, ऐसे अगर क्वेश्चन JEE मेंस में पूछने लगे तो फिर क्या बात होती, मतलब इतना लाइफ इतना आसान तो है नहीं। ठीक है, JEE मेंस JEE एडवांस में ऐसे क्वेश्चन तो आएंगे नहीं, बोर्ड में आएंगे क्वेश्चन। अब बोर्ड में ऐसा तो है नहीं कि तुम जो मैंने बोला उसको तुम रिकॉर्ड करके सेंड कर दोगे बोर्ड वालों को कि लो भाई सुन लो कैसे फंक्शन कंटिन्यूअस है, तो पॉसिबल है नहीं। उसको जो तुम लिखोगे वही वो देखेंगे। अब तुम ऐसे तो लिख नहीं सकते हो कि भाई ये कंटिन्यूअस ये कंटिन्यूअस ऐसे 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 तो नहीं कर सकते हो, उसको प्रॉपर लिख के बताना होगा। वही मैं कर रहा हूं, हर एक क्वेश्चन में जो मैं कर रहा हूं, मैं तुम्हें स्टेप्स दिखाने की कोशिश कर रहा हूं कि जब ये क्वेश्चन तुम्हें बोर्ड में आएगा ना तो तुम लिखोगे कैसे। ठीक है, तो आज वो स्टार्ट करते हैं सॉल्यूशन नंबर 15। ठीक है, केस वन लेंगे। केस वन में हमने क्या बोला, केस वन में when x is less than zero, ऐसे लेंगे, when c is less than zero and c belongs to R. ठीक है, तो अभी बताया लेस देन जीरो के लिए हमें क्या है, कोई लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट की जरूरत है ही नहीं। तो ये क्या हो जाएगा बच्चों, ये हमारा हो जाएगा limit x is approaching to zero f x less than zero के लिए क्या बच्चों डिफाइंड है, लेस देन जीरो के लिए तो टू एक्स डिफाइंड, तो यहाँ पे क्या डाल देंगे टू एक्स। पॉलिनोमियल फंक्शन है, सीधे क्या हो जाएगा, एक्स का वैल्यू जीरो डाल दो तो ये जीरो, और यही तो एफ ऑफ सी होगा। देख लो ना, कुछ गड़बड़ मैं कर रहा हूं यार, sorry, this is c, c पर निकालेंगे ना, जीरो पे नहीं यार, सी पर, तो ये टू सी हो जाएगा, ये सी, तो this is two c, this is two c, sorry बच्चों, ये हो गया टू सी, और यही टू सी तो क्या है, एफ ऑफ सी है। हमने माना ना कि सी लेस देन जीरो है, तो हम लिमिट किस पर निकालेंगे, सी पर निकालेंगे, और अगर सी पे कंटिन्यूअस आ गया तो फिर क्या हो जाएगा, सारे नंबर जो कि लेस देन जीरो है उस पर कंटिन्यूअस आ जाएगा। तो हमें लिमिट निकालना है सी पर, जीरो पे नहीं निकालना है। ठीक है, तो यहां से हमें क्या पता चला, limit x is approaching toward c f of x is equals to f of c, ठीक है, लिमिटिंग वैल्यू सी पर और फंक्शनल वैल्यू सी पर क्या हो गया, सेम हो गया। तो this implies that function is continuous at x is equals to c. This implies that function is continuous for all x less than 0. इसको हमने फर्स्ट मान लिया। ठीक है, आ रही बात समझ में। फर्स्ट इक्वेशन में हमने क्या बोला कि फंक्शन जो है जितने भी रियल नंबर हैं जो जीरो से छोटे हैं उस पर कंटिन्यूअस है। ये हो गया बच्चों केस वन। अब आ जाओ केस टू, व्हेन हमने सी का वैल्यू ले लिया जीरो। ठीक है, अब जीरो पे आ गए। तो अब यहाँ पे मैंने अभी क्या बताया था कि जीरो पे हमें लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट की जरूरत पड़ेगी। क्यों? बिकॉज जीरो पर फंक्शन ब्रेक हो रहा है। तो जीरो पर लेफ्ट हैंड लिमिट निकाला तो limit x is approaching toward zero minus zero पर लेफ्ट हैंड लिमिट क्या होगा बच्चों? देखो जीरो पे लेफ्ट हैंड लिमिट क्या होगा, यहाँ डालेंगे ना टू एक्स, तो यहाँ पे जीरो पुट कर देंगे जीरो। अब जीरो पे राइट हैंड लिमिट निकालते हैं, जीरो प्लस एफ एक्स करते हैं, तो ये हो गया limit x is approaching to zero plus f x. Zero पर राइट हैंड लिमिट क्या होगा, जीरो पर राइट हैंड लिमिट देख लो जीरो होगा। ठीक है, जीरो पे राइट हैंड लिमिट का मतलब कि ग्रेटर देन जीरो के लिए, जीरो प्लस के लिए फंक्शन क्या डालेंगे, जीरो डालेंगे, बिकॉज जीरो से वन के बीच में डिफाइंड है ना ये, तो जीरो, तो ये क्या हो गया जीरो। तो यहां से हमें क्या पता चला कि लिमिट और फंक्शन का वैल्यू जीरो पे क्या है, फंक्शन का वैल्यू जीरो पे भी जीरो ही है, फंक्शन का जो वैल्यू है जीरो पे वो भी जीरो है। तो यहां से हमें क्या इंप्लाई हुआ कि limit x is approaching to zero minus f x is equals to limit x is approaching to zero plus f x is equals to f of zero is equals to zero. This implies that limiting value equal हो गया zero f x. Left hand limit, right hand limit, functional value सब जीरो के इक्वल है। इसका मतलब लिमिटिंग वैल्यू जीरो पर और फंक्शनल वैल्यू जीरो पर इक्वल है। तो अगर लिमिटिंग वैल्यू जीरो पर और फंक्शनल वैल्यू जीरो पर इक्वल है तो यहां से हमें क्या पता चला, function is continuous at x is equals to zero या c is equals to zero ले लो। ठीक है, जीरो पे फंक्शन क्या कंटिन्यूअस हो गया, इसको हमने क्या बोल दिया सेकेंड। तो लेस देन जीरो के लिए हमें क्या मिला, फंक्शन कंटिन्यूअस मिला। जीरो पर क्या मिला, कंटिन्यूअस मिला। अब बच्चों आते हैं केस नंबर थ्री पे। जो हमारा केस नंबर थ्री होगा वो क्या है, हम क्या लेंगे सी, यहां मैंने बताया था ना केस नंबर थ्री ये वाला आ जाएगा। सी क्या लेंगे, when lies between zero and one, less than zero ले लिया, जीरो पर ले लिया, अब जीरो से वन के बीच में लेंगे। When c belongs to zero to one, इसके बीच में। तो यहाँ पे जीरो टू वन के बीच में मैंने बता रखा है कि लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट करने की जरूरत नहीं है। तो limit x is approaching towards zero f of x, ये क्या हो जाएगा, limit x is approaching towards zero, नहीं सी, सी पर लेंगे ना, x is approaching towards c, zero से वन के बीच में क्या है भाई फंक्शन डिफाइंड, जीरो से वन के बीच में क्या है जीरो, तो ये हो जाएगा जीरो, तो यहाँ आ जाएगा जीरो। और जीरो पर फंक्शन का वैल्यू क्या है, वो भी जीरो है, सॉरी सी पर फंक्शन का वैल्यू क्या है, सी हमारा जीरो से वन के बीच में है, जीरो से वन के बीच में फंक्शन का वैल्यू जीरो है, तो सी पर भी क्या होगा जीरो, तो क्या हो जाएगा this is f of c. तो यहाँ से हमें क्या पता चला, limit x is approaching towards c is f x is equals to f of c. This is page number sixty seven. ठीक है, इससे हमें क्या कंक्लूजन मिला कि function is continuous at x is equals to c. This implies that function is continuous at, एक मिनट बेटा, function is continuous at x is equals to c. Function क्या हो गया, सी पर कंटिन्यूअस हो गया। ठीक है, function is continuous at x is equals to c, c पर फंक्शन क्या हो गया, कंटिन्यूअस हो गया। तो अगर फंक्शन सी पे कंटिन्यूअस हो गया और सी के हमारा जीरो से वन के बीच में है, तो function is continuous for all x lies between zero and one. तो क्या हो गया, this implies that function is continuous for all x belongs to zero to one. ठीक है, इसको हमने थर्ड बोल दिया। अभी तक हमने क्या कर लिया, लेस देन जीरो पे देख लो बच्चों कर लिया, जीरो पे चेक कर लिया, जीरो से वन के बीच में कर लिया, अब वन पे आते हैं। ठीक है, ये हमारा होगा case number four, case number four. ठीक है, case number four when c is equals to one. तो वन पे तो हमें लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट की जरूरत है, वन माइनस एफ एक्स, तो क्या होगा limit x is tending towards one minus one पर लेफ्ट हैंड लिमिट क्या होगा जीरो। अगर लेफ्ट हैंड लिमिट नहीं, लेस देन वन के लिए क्या फंक्शन डिफाइंड है जीरो, तो यहाँ जीरो डालेंगे तो ये किसके इक्वल हो गया जीरो के। और फिर अगर वन पर हम लोग राइट हैंड लिमिट निकालते हैं एफ एक्स का, तो क्या हो जाएगा limit x is approaching to one plus one पर राइट हैंड लिमिट के लिए ग्रेटर देन वन के लिए क्या डिफाइंड है, फोर है ना, देख लो। तो यहाँ हो जाएगा ये फोर, तो इसका वैल्यू फोर। तो लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट इस बार क्या हो गया, अलग अलग हो गया। तो limit x is approaching towards one minus f x is not equals to limit x is approaching towards one plus f x, ये दोनों इक्वल नहीं हुआ। This implies that limit x is tending towards one f x, ये क्या हो गया, डज नॉट एग्जिस्ट, ये तो एग्जिस्ट ही नहीं किया। तो जब लिमिट ही नहीं एग्जिस्ट किया तो फंक्शन क्या होगा, डिसकंटिन्यूअस होगा। This implies that function is discontinuous at c is equals to one बोलो, x is equals to one बोलो। इसको हमने फोर मान लिया। अब आते हैं केस फाइव में। केस फाइव में क्या लेंगे, when c is greater than zero, when c is greater than zero नहीं, greater than one, where c belongs to R. ठीक है, तो फिर मैंने क्या बोला कि ग्रेटर देन वन के लिए फिर हमें लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट की जरूरत ही नहीं है, डायरेक्ट लिमिट निकल आएगा। Limit x is tending towards one f x, limit x is tending towards one, greater than one के लिए बेटा क्या डिफाइंड है, ग्रेटर देन वन के लिए डिफाइंड है ना फोर, तो ये क्या हो गया इसका लिमिट फोर, और यही तो एफ ऑफ सी भी होगा, sorry this is C again, sorry this is f of c. ठीक है, तो यहां से हमें क्या पता चला, यहां से हमें पता चला कि limit x is tending towards c f x is equals to f of c. ठीक है, this implies that function is continuous at x is equals to continuous at x is equals to c. This implies that function is continuous for all x belongs to 0 to in, 1 to infinity, 1 to infinity. Greater than 1 पे फंक्शन क्या हो गया, कंटिन्यूअस हो गया, इसको हमने फाइव बोल दिया। अब तुम देखो पहले केस में क्या मिला, पहले केस में लेस देन जीरो पे कंटिन्यूअस, जीरो पे भी कंटिन्यूअस, जीरो से वन पे भी कंटिन्यूअस, वन पे फंक्शन क्या हो गया डिसकंटिन्यूअस, ग्रेटर देन वन पे कंटिन्यूअस। तो इसका क्या मतलब हुआ, सिर्फ हमें एक ही पॉइंट ऐसा मिला पूरे रियल नंबर पे जिस पर फंक्शन क्या हो गया डिसकंटिन्यूअस। वो कौन सा पॉइंट हो गया, x is equals to one. ठीक है, एक ही पॉइंट मिला ना। इस बात को हम कैसे लिखेंगे, सिक्सटी एट के बाद आ जाते हैं सिक्सटी नाइन पे। हमारा आंसर क्या होगा, Therefore ऐसे लिखें from 1 2 3 4 and 5, 1 2 3 4 and 5। Continuity के पॉइंट ऑफ व्यू से आंसर लिखे तो function is continuous for all x belongs to R minus one. One को छोड़ के बाकी फंक्शन कंटिन्यूअस है, ये Continuity. या फिर ऐसे लिखो function is discontinuous at x is equals to 1 only. Function ये सिर्फ x is equal to 1 पे डिसकंटिन्यूअस है, बाकी सारे पे क्या है, फंक्शन कंटिन्यूअस है। तो ये बच्चों हो गया हमारा Question Number 15। अब हम लोग क्या करते हैं, इस Question Number 15 का, आ, ये ड्रॉ कर लेते हैं, कर्व ड्रॉ कर लेते हैं। ये कोई नेसेसरी नहीं है, बट एक थोड़ा सा इंसाइट अच्छा करने के लिए कर्व ड्रॉ कर लेते हैं। ग्राफ ऑफ, अब फिर तुम बोलोगे कि ग्राफ जितने भी फंक्शन है सबका कर्व ड्रॉ हो जाएगा क्या? तो मैं बोलूँगा कि सारे फंक्शन का कर्व ड्रॉ करना पॉसिबल तो है नहीं, बट ऐसे भी बहुत सारे फंक्शन होते हैं मैथमेटिक्स में जिसका कर्व ड्रॉ करना पॉसिबल नहीं है। ठीक है, जो कर्व थ्योरेटिकली तो फंक्शन एग्जिस्ट करता बट ग्राफिकली नहीं करता, वो तो बहुत हायर लेवल की बात हो गई। अभी कि मैं क्या बोल रहा हूँ कि इलेवन ट्वेल्थ के मैथमेटिक्स में भी जितने भी फंक्शन होंगे उनके कर्व तो ड्रॉ किए जा सकते हैं बड़े आराम से, बट सारे फंक्शंस का कर्व ड्रॉ करना पॉसिबल अभी इलेवन ट्वेल्थ के मैथमेटिक्स में भी नहीं है। अब जैसे लीनियर फंक्शन दिख गया, simple simple sine x cos x या साइन कॉस में कोई कॉम्बिनेशन दिख गया, तो सिंपल फंक्शन है वो देख के ही पता चल जाता है कि हम इसका कर्व ड्रॉ कर लेंगे। अब जैसे इसका ग्राफ ड्रॉ करने से पहले फंक्शन क्या है देख लो, ये तो बहुत सिंपल सा फंक्शन है, ये हो गया टू एक्स हो गया, if x is less than zero हो गया, फिर जीरो हो गया, कब हो गया, इफ एक्स हमारा क्या है जीरो से वन के बीच में, फिर क्या हो गया फोर एक्स हो गया, कब, if x is greater than one, ऐसे हो गया, यही है ना। तो अब इसका कर्व ड्रॉ करना देखो कितना आसान है। इसके लिए हम लोग क्या करेंगे कि ऐसे नंबर लाइन बना लिया। अच्छा, उससे भी पहले तुम देखो ये function y is equals to x का कर्व है, ध्यान से देखो, ये ऑलरेडी हम लोगों ने पढ़ रखा है कि आइडेंटिटी फंक्शन, ये y is equals to x का कर्व है, तो y is equals to two x उससे थोड़ा ऊपर होगा, y is equal to four x उससे और ऊपर होगा, ये होगा, ये वाला हमारा हो जाएगा y is equals to two x और ये वाला जो कर्व हो जाएगा y is equals to four x. ठीक है, अब तुम देखो इस फंक्शन का कर्व यहां पे क्या बोल रहा है, लेस देन जीरो के लिए क्या है भाई, देखो लेस देन जीरो के लिए बोल रहे हैं ना टू एक्स है, तो हमने क्या किया y is equal to x, चलो चलो एक बार बना ही लेते हैं ये, उसके बाद फिर देखते हैं। ये तो y is equal to x बना लिया, चलो y is equal to x नहीं, y is equal to two x बना लिया, ये बना लिया y is equal to four x बना लिया हमने। लेस देन जीरो के लिए क्या है, टू एक्स है, तो ये है ना y is equal to two x, तो इसका कर्व ये है y is equal to two x, इसका कर्व लेस देन जीरो के लिए तो रखेंगे, राइट हैंड इसके लिए हटा देंगे, ये हट गया। यहां तक आगे बात समझ में। अब जीरो से वन के बीच में क्या जीरो, ये जीरो है, मान लो ये वन है, तो जीरो से वन के बीच में कर्व है जीरो, तो अभी कर्व हमें कैसा मिला है, ये यहां से यहां तक और ये कर्व, अभी ये हमें कर्व मिला है, जैसे ये देखो ये वाला कर्व यहां से यहां तक और ये यहां तक, ठीक है। उसके बाद तुम देखो ग्रेटर देन वन पे क्या है, फोर, वन के क्रॉसपॉन्डिंग जाओ ऊपर ग्रेटर देन वन, तो वन के क्रॉसपॉन्डिंग तो ग्राफ में होल आ जाएगा, उसके बाद फोर है तो ये कर्व आ जाएगा, तो फिर ये कर्व हट जाएगा यहां से यहां तक, ये भी हट जाएगा। आ रही है बात समझ में? तो फाइनल हमें फंक्शन का कर्व कैसा दिखेगा, ऐसा दिखेगा, यहां से यहां तक ये आया, यहां से यहां तक ये हुआ, और एग्जैक्टली यहां पे ये होल, होल, ये होल है, होल, उसके बाद ये कर्व ऐसे, ये हो गया, ये y is equals to two x का कर्व हो गया ना, और ये y is equals to x का कर्व हो गया। ये जो एक्चुअल ऐसे नहीं होगा, ये थोड़ा मैंने ये यहाँ पे आओगे तो ये जीरो से जाएगा, ये एक्चुअली ऐसे होगा, ये नहीं होगा। तो ये कर्व हो गया, देख लो यहां से यहां तक, यहां से यहां, फिर यहां से ऐसे आगे बढ़ेगा, यहां पे होल है। अब इस कर्व को तुम देखकर बच्चों बताओ कि फंक्शन ग्राफ को ही देख के बताओ कि फंक्शन कहां पे डिसकंटिन्यूअस है, सिर्फ वन ही पे तो है फंक्शन डिसकंटिन्यूअस। अब बाकी देख लो लेस देन जीरो के लिए सब पे देखो ये स्ट्रेट लाइन बिल्कुल वन, जीरो पे भी कंटिन्यूअस, जीरो से वन के बीच में भी कंटिन्यूअस, सिर्फ वन पे डिसकंटिन्यूअस, और ग्रेटर देन वन पे भी क्या है, कंटिन्यूअस है। ठीक है, तो बस एक मैंने इंसाइट देने के लिए ग्राफ बना लिया, इट इज नॉट कंपलसरी, ये कंपलसरी नहीं है कि आप तुम क्या करो कि हर एक क्वेश्चन का ग्राफ ड्रॉ करो। अब बच्चों आते हैं क्वेश्चन नंबर हमारा 14 भी कंप्लीट हो गया, Question Number 15 भी कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट video में हम क्वेश्चन नंबर 16 करेंगे, ठीक है फिर, ओके।